गुड मॉर्निंग एवरीवन आज हम बात करेंगे आपके चैप्टर के अंदर ब्रिंग फॉरवर्ड के बारे में। कल भी हमने बात की थी आपके ब्रिंग फॉरवर्ड के बारे में। आज हम बात करेंगे जैसे हमने आपकी कोई दो इमेजेस सेलेक्ट की थी, जैसे हम सेलेक्ट कैसे करेंगे, यहाँ से हम इंसर्ट करेंगे पहले, फिर हम किसी भी पिक्चर को उठाएँगे यहाँ से, जैसे हमने इस पिक्चर को उठा लिया, ठीक है, हमने यहाँ पर सेलेक्ट किया इस पिक्चर को, ये पिक्चर हमारी सेलेक्ट हो गई है, ठीक है, यानी कि ये पिक्चर हमारी इधर सेलेक्ट हो गई है। ओके, ये पिक्चर हमारी सेलेक्ट हो गई है। ये हमने एक पिक्चर सेलेक्ट कर लिया आपकी, ये हमारी एक पिक्चर सेलेक्ट हो गई है। अब हम दूसरी पिक्चर सेलेक्ट करेंगे, ठीक है, यानी यहाँ पर हमने एक शेप को सिलेक्ट कर लिया, हमने किसी भी एक शेप को, सर्कल को सिलेक्ट कर लिया यहाँ पर, ठीक है, ये हो गया हमारा एक सर्कल। ओके, अब हम करेंगे एक, हमने सर्कल को यहाँ सेलेक्ट कर दिया। अब हम एक और पिक्चर लेंगे यहाँ से, कोई भी आप एक शेप उठा सकते हो, जैसे मैंने ले लिया आपका ये एल, इसको हम किसी दूसरे कलर से चेंज कर देते हैं, ठीक है। तो हमारे पास में ये तीन पिक्चर्स हैं। तो हमने क्या बात की थी कल आपके ब्रिंग फॉरवर्ड का मतलब, ब्रिंग फॉरवर्ड का मतलब है आपने जो पिक्चर सेलेक्ट की है इनमें से कौन सी पिक्चर आप फ्रंट में रखना चाहते हो, उसे हम कहते हैं ब्रिंग फॉरवर्ड, ठीक है। अब देखिए ब्रिंग टू फ्रंट, अभी आपने देखा आपके ब्रिंग फॉरवर्ड के अंदर कितने? तीन ऑप्शन है। इसके बारे में हमने पढ़ा था कल, यानी कि इन दोनों में से हम किस पिक्चर को फ्रंट में कर सकते हैं। देखिए, जैसे ही हमने, हम पीछे वाली पिक्चर को फ्रंट में करना चाहते हैं, हम जाएँगे आपके ब्रिंग फॉरवर्ड के ऊपर। ये ऑलरेडी आपकी फ्रंट में है, ठीक है। यहाँ पर हम एक दूसरी शेप करते हैं, जैसे हमने एक शेप और ले लिया, हमने ये शेप ले ली, ठीक है। इनमें से हम किसको फ्रंट में करना चाहते हैं, हम जाएँगे सबसे पहले आपके ब्रिंग फॉरवर्ड के अंदर, वो देखिए कोने में ब्रिंग फॉरवर्ड के, जैसे ही हमने ब्रिंग फॉरवर्ड किया हमारा ब्लू फ्रंट में आ गया। हम करेंगे पीछे वाले के ऊपर क्लिक। हम चाहते हैं कि जो ये आपका ब्राउन कलर है ये फ्रंट में आना चाहिए। हम जाएँगे आपके ब्रिंग फॉरवर्ड के अंदर, तो हमारा ब्राउन फ्रंट में आ गया, ठीक है। अब देखिए, मान लीजिए हमारे पास में कुछ ज्यादा पिक्चर हैं, यानी कि दो से ज्यादा पिक्चर हैं हमारे पास में। क्या है? दो से ज्यादा पिक्चर हैं। हम चाहते हैं कि इन पिक्चर्स में से हम किसे फ्रंट में रखें, किसे बैक में रखें, ठीक है। तो हम चाहते हैं आपकी जो सबसे लास्ट में है उसे हम फ्रंट में रखें, तो हम जाएँगे ब्रिंग फॉरवर्ड के अंदर और ब्रिंग टू फ्रंट के अंदर। यानी देखो इन दोनों में अंतर है आपका। ब्रिंग फॉरवर्ड कब काम करता है? आपका दो पिक्चर्स के अंदर काम करता है, यानी कि वो सबसे लास्ट में होगी तो फ्रंट पे आ जाएगी, ठीक है। और ब्रिंग टू फ्रंट कब काम करता है हमारा? जब दो से अधिक ऑब्जेक्ट हो हमारे पास में। देखिए हमारे पास दो से अधिक ऑब्जेक्ट हैं। अब हमने सेलेक्ट किया आपके लास्ट वाले को। हम चाहते हैं कि ये ब्राउन का जो पोर्शन जो सबसे लास्ट में है वो फ्रंट में आना चाहिए। तो हम कैसे करेंगे? ब्रिंग फॉरवर्ड के ऊपर जाएँगे और इसके अंदर करेंगे हम ब्रिंग टू फ्रंट के ऊपर, तो ये हमारा सबसे ऊपर आ जाता है, ठीक है। अब देखिए इसके अंदर आपका एक थर्ड ऑप्शन भी है, bring in front of text, जिसका मतलब है टेक्स्ट का मतलब हमने कुछ लिखा हुआ है, ठीक है, हमने कुछ यहाँ पर हमने कुछ लिख दिया, मान लो हमने लिखा कुछ भी, हमारे पास में ये एक पैराग्राफ है, ठीक है, हमने ये पैराग्राफ लिखा हुआ है। हम चाहते हैं यहाँ पर हम एक इमेज सेलेक्ट करेंगे। पहले तो हम, हमने कोई भी एक इमेज उठाई, यहाँ हमने सेलेक्ट कर दी, ठीक है। क्या किया हमने, कोई भी इमेज उठाई और यहाँ पर हमने सेलेक्ट कर दी। अब देखिए जो हमने लिखा हुआ है वो तो पीछे छप गया इसमें, यानी कि इसके बैकग्राउंड में है। तो हम चाहते हैं कि वो हमारा टेक्स्ट का मतलब जो भी कुछ लिखा हुआ है हमने, वो हमारा इस पिक्चर के फ्रंट में आए। उसे हम क्या बोलते हैं, bring in front of text. यानी कि यहाँ पर जो पिक्चर है उसके सामने जो टेक्स्ट आएगा, जो लिखा हुआ आएगा, उसे कहते हैं bring in front of text. ठीक है, अब देखिए वो कैसे आएगा हमारा लिखा हुआ। हमने सेलेक्ट किया इसको। अब हम क्या करेंगे, हम जाएँगे आपके लेआउट के अंदर, ठीक है, हमने क्लिक, क्लिक किया ब्रिंग फॉरवर्ड के ऊपर और ब्रिंग इन फ्रंट टेक्स्ट के ऊपर, यानी कि हमने जो टेक्स्ट लिखा हुआ है उस टेक्स्ट को हम पहले सिलेक्ट करेंगे, सॉरी जो हमने लिखा हुआ है क्या करेंगे हम उसको पहले ये देखिए, जैसे हमने, आपने देखा हमने कुछ इस इमेज के आगे कुछ लिखा हुआ है, तो हम चाहते हैं ये बॉक्स इमेज के फ्रंट में आए, ठीक है। तो हम क्या, क्या यूज करेंगे आपका, ब्रिंग इन फॉरवर्ड के अंदर जाएँगे, सॉरी ब्रिंग इन फॉरवर्ड के और इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट। ये देखिए हमारा टेक्स्ट के अंदर लिखा हुआ टेक्स्ट के ऊपर आ गया है, ठीक है। अब देखिए इसके पास में एक और ऑप्शन है जिसे हम क्या बोलते हैं, सेंड बैकवर्ड। जैसे हमने पढ़ा था ब्रिंग फॉरवर्ड का, यानी कि किसी भी ऑब्जेक्ट को फ्रंट में लेके आना, ठीक है। अभी है हमारे पास में किसी भी ऑब्जेक्ट को बैकवर्ड यानी कि पीछे लेके जाना। किसी भी ऑब्जेक्ट को हम पीछे लेके कैसे जाएँगे, तो देखिए यहाँ पर है हमारा सेंड बैकवर्ड का ऑप्शन। देखिए जैसे ही हम बैकवर्ड पे क्लिक करेंगे हमारी जो इमेज है वो यहाँ टेक्स्ट के पीछे चली जाएगी। देखिए जैसे ही हमने इसके पीछे किया हमारी इमेज टेक्स्ट के पीछे चली गई है, ठीक है। अब देखिए पहले हमें ये दिखाई नहीं दे रहा था, अब देखिए हमें इसके जो पीछे के जो, जो लिखा हुआ है हमें वो दिखाई नहीं दे रहा है, ठीक है। तो हम चाहते हैं ये इमेज।